Hello friends, welcome to Israfil study. तो आज हम लोग LCM lasa निकालना सीखेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जिससे कि आप अच्छे तरीके से समझ सके। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो हम लॉसा यानी LCM निकालना सीखेंगे। तो हम LCM को इंग्लिश में कहते हैं लोएस्ट कॉमन मल्टीपल यानी लघुत्तम समापवर्तक। तो क्वेश्चन नंबर एक है दोस्तों, सोलह चौबीस चालीस का LCM निकाले। तो LCM निकालने का मतलब ये होता है कि हम सोलह चौबीस और चालीस का सबसे छोटा उभयनिष्ठ गुणनखंड निकालेंगे। इन तीनों का उभयनिष्ठ गुणनखंड भी होना चाहिए और क्या होना चाहिए, सबसे छोटा। तो अब हम यहाँ सोलह और चालीस का LCM निकाल लेते हैं और देखते हैं कि इसका सबसे छोटा उभयनिष्ठ गुणनखंड क्या होता है। तो देखिए इसका हल। तो हम भाग विधि से LCM निकालेंगे। तो हमें यहाँ संख्या दिया है दोस्तों सोलह चौबीस चालीस, ठीक है। अब हम यहाँ क्या करेंगे, दो लाइन लेंगे, एक लाइन लेंगे नीचे की तरफ और एक लाइन लेंगे हम इस तरफ, ठीक है। तो हम इस तीनों संख्या को भाग देंगे। तो जब भी हम भाग देंगे तो सबसे छोटी संख्या से भाग लगाएंगे, जिससे हमारा ये तीनों संख्या कट जाए या एक भी संख्या कट रहा है तो हम काट देंगे। तो हम पहले दो से भाग लगाएंगे, दो से ये सभी संख्या हमारा भाग लग जाएगा, तो लगा लेते हैं। सोलह हमारा लग जाएगा आठ बार में, आठ दूना सोलह, चौबीस दोस्तों दो से भाग लग जाएगा बारह बार में, बारह दूनी चौबीस, चालीस हमारा दोस्तों दो से भाग लग जाएगा बीस बार में, बीस दूना चालीस। अब हम यहाँ फिर से क्या करेंगे, इसे दो से भाग लगाएंगे, क्योंकि अभी भी ये दो से भाग लग रहा है। जब तक हमारा दो से भाग लगेगा तब तक हम लगाते रहेंगे। तो फिर से दो से लगाएंगे आठ में तो चार बार में लग जाएगा, चार दूनी आठ, बारह लग जाएगा छः बार में, छः दूना बारह, और बीस दस बार में दो से भाग लग जाएगा, दस दूना बीस। तो अब यहाँ है चार छः दस, तो हम इसे अभी भी दो से भाग लगा सकते हैं, तो लगा लेते हैं। तो हम चार में लगाएंगे दो से भाग, दो बार में लगेगा, दो दूनी चार, छः में लगाएंगे तीन बार में, तीन दूना छः, दस में दो से भाग लगाएंगे तो पाँच बार में, पाँच दूनी दस।
अब यहाँ देखिए संख्या क्या है, दो तीन पाँच है, तो ये तीनों अब हमारा दो से भाग नहीं लगेगा, सिर्फ हमारा दो ही दो से भाग लगेगा। तो अभी भी हम दो से भाग लगाएंगे, जब तक हमारा दो से यहाँ भाग लगेगा लगाते जाएंगे, जब तक हमारा यहाँ एक एक ना जाए तब तक हम भाग करते रहेंगे। ठीक है, तो ये है bhag vidhi से LCM निकालने का कॉन्सेप्ट। तो हम इसे फिर से दो से भाग लगाएंगे तो दो से दो एक बार में लगेगा, फिर ये तीन नहीं लगेगा तो तीन को हम ऐसे ही उतार लेंगे, पाँच भी नहीं लगेगा तो पाँच को भी हम ऐसे उतार लेंगे। तो यहाँ देखिए एक तीन पाँच है, तो अब हम अगली संख्या से इसे भाग लगाएंगे, दो से तो ये भाग नहीं लगेगा, तो इससे अगला संख्या कौन है, तीन। हम अभाज्य संख्या लेंगे तो दो के बाद तीन, तो ये हो गया एक, तीन से तीन भाग लग जाएगा कितनी बार में, एक बार में। इसी प्रकार यहाँ पाँच है तो पाँच तीन से नहीं लगेगा भाग, तो इसीलिए हमने यहाँ पाँच को ऐसे ही उतार दिया। अब हम पाँच से पाँच में भाग लगाएंगे तो यहाँ लिखेंगे पाँच, तो ये हो जाएगा एक एक, पाँच से लग जाएगा भाग दोस्तों कितनी बार में, पाँच से पाँच एक बार में भाग लग जाएगा। तो यहाँ देखिए फाइनली हमारा एक एक आ गया। तो ये हमारा जो भाग करने का प्रक्रिया है ये समाप्त हो चुका है LCM में। अब हम LCM निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे, तो हमने यहाँ जिस जिस संख्या से भाग दिया है उसे आपस में गुना कर देंगे तो हमारा LCM निकल कर आ जाएगा। यानी हमने यहाँ दो से कितनी बार भाग दिया है, चार बार, तो चार बार हम दो को गुना कर कर लिख लेते हैं, दो गुने दो गुने दो गुने दो। फिर हमने तीन और पाँच से भी भाग दिया है, तो एक बार तीन से भाग दिया है और एक बार पाँच से, तो इसे गुना कर कर लिख लेंगे। अब इसे हम गुना कर लेते हैं, तो दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह तिया अड़तालीस, और ये गुने पाँच, तो हम यहाँ लिख लेते हैं अड़तालीस गुने पाँच। तो अब दोस्तों हम कह सकते हैं लस बराबर यानी LCM बराबर क्या हो जाएगा, अड़तालीस और पाँच को गुना करेंगे तो आठ पंचे चालीस, चालीस का जीरो हासिल चार, पाँचों का बीस, बीस चार चौबीस, तो इसका LCM दोस्तों हो जाएगा दो सौ चालीस। तो यही होगा इसका आंसर, यानी दो सौ चालीस जो है इस तीनों संख्या का उभयनिष्ठ गुणनखंड होगा और सबसे छोटा होगा। ठीक है, इसी प्रकार दोस्तों यदि हमें दो संख्या का lasa निकालना हो bhag vidhi से तो कैसे निकालेंगे। मान लीजिए संख्या हमारा है सोलह और इक्कीस, तो इसे हम भाग देंगे। सबसे पहले किससे भाग लगाएंगे, दो से भाग लगाएंगे। तो दो से हमारा सोलह लग जाएगा आठ बार में, इक्कीस नहीं लगेगा तो इक्कीस को हम ऐसे ही उतार देंगे। फिर यहाँ आठ दो से भाग लगेगा तो फिर लगाएंगे आठ को चार बार में, चार दूना आठ, इक्कीस नहीं लगेगा तो इक्कीस को हम ऐसे ही उतार देंगे। फिर यहाँ हम दो से लगा सकते हैं, चार दो से भाग लगेगा दो बार में, दो दूनी चार, इक्कीस नहीं लगेगा, इक्कीस को हम ऐसे ही उतार देंगे। फिर हम दो से दो में भाग लगाएंगे, कितने बार लगेगा, एक बार में, तो इक्कीस नहीं लगेगा, इक्कीस को हम फिर ऐसे ही उतार देंगे। फिर हम यहाँ देखिए, यहाँ एक तो हो गया लेकिन यहाँ इक्कीस है तो इक्कीस हमारा दो से भाग नहीं लगेगा। तो अब हम अगली अभाज्य संख्या लेंगे तीन, तीन से हमारा इक्कीस लग जाएगा। अगर नहीं लगेगा तो फिर हम अगली संख्या पाँच लेंगे, तो तीन से लग जाएगा, तो तीन से हम लगा लेते हैं इक्कीस में, तो यहाँ हो जाएगा एक और इक्कीस लग जाएगा दोस्तों कितने बार में, सात बार में, सात या इक्कीस। तो यहाँ अब एक और सात है तो सात तीन से भाग नहीं लगेगा, तो अगली संख्या क्या है, पाँच, तो पाँच से भी हमारा सात भाग नहीं लगेगा, तो अगली संख्या क्या है, सात, तो सात से ही सात भाग लगेगा, कितनी बार में, एक बार में। ये हो जाएगा एक और यहाँ भी एक, सात एकान सात। अब दोस्तों हम LCM बराबर क्या लिख सकते हैं, हमने जिस जिस संख्या से भाग दिया है उसे आपस में गुना करेंगे। तो यहाँ भी दोस्तों हमने दो से चार बार, तीन से एक बार और सात से एक बार भाग दिया है, तो इसे लिख लेते हैं दो गुने दो गुने दो गुने दो गुने तीन गुने सात। तो गुना करेंगे, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह तिया अड़तालीस, अड़तालीस और एक गुने सात। तो लॉस बराबर दोस्तों क्या हो जाएगा, LCM बराबर इसे गुना करेंगे सात अट्ठे छप्पन, छप्पन का छः हासिल पाँच, सात चौका आठ, अट्ठाईस और पाँच तैंतीस, यानी सोलह और इक्कीस का LCM हो जाएगा तीन सौ छत्तीस। तो इस प्रकार दोस्तों हम bhag vidhi से तीन संख्या का और दो संख्या का LCM निकालते हैं बहुत ही आसानी से। तो उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो समझ आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिए। यदि आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।